हम सीखने जा रहे हैं कि अगर कोई triangle हमें draw करना है जिसमें 1 side दी गई हो और उसके साथ साथ जो बाकी की 2 side हैं उनका plus दिया हुआ हो और एक angle दिया हो और हमसे कहा जाए triangle बनाए जब भी हम कोई triangle बनाते हैं तो हमें 3 side की जरुत होती है, लेकिन यहां 3 side की वेलु नहीं दी 7 cm और वो जो एंगिल है वो 75 डिगरी है और इस एंगल को हमको create करना है तो सबसे पहले जो एक साइद आपको दी जाएगी 7 cm वह आप create करेंगे स्केल में आप देखिए यह आपका 7 cm आ रहा है तो आपने 7 cm पे टेक लगाया और आपने यह मार कर ली 7 cm ठीक है यह आपकी 7 cm की डाइन पन कई अब आपने इसका नाम कर दिया मनीजे B और C आपको 75 का एंगल बनाना है बीई से तो आप हमें 75 हम डिरी का एंगल हम यह वी कंपस से अभी पहले आपको सिखाने जाने की 75 की अंगल कैसे प्रिपन्ट पर यह आपको कट करेगा, यहां से आप एक दूसरा अर्क लगाईए, और यह ऐसे कट करा, यह जो पहला आर्क कटा है, यह आपका 60 डिग्री बनेगा, फिर आप एक आर्क और लगा नीचे, तो यह बन गया, यह बन गया, यह बाला जो आर्क लगा, यह वन हो गया है अब आप इस पॉइंट को और यह बी वर्टेक्स को मिलांकर एक स्ट्रेट लाइन कीचिए और यह एंगल आपका क्रियेट होगा 90 अब इसके बाद आपको क्या करना है यह लाइन जहां पे जारी यह आर्क जहां पर गाट रहा है यह पॉइंट और यह पॉइंट अ आपने यहां पर अपने और आपने आर्क लगाये दुसरा आरक है अपने यहां पर रखा और यहां से रहुत लगाये यह जो 0ē 5 कट ओर है यह सेवेंटिफाइब डिगरी बनता है यह कितना बनता है 75 डिगरी अपन अब लेकिन आपकी जो दोनों साइट का सम दिया है वो 13 cm है तो जो आर्क वाली लाइन है इसी में आपको 13 cm कट करना है तो यह चोटा पड़ड़ा है हम स्केल से यहां पर 13 cm मार्क करेंगे वैसे इसको आर्क से ही मार्क करना होता है ठीक है अब 13 cm देखिए आप यह पहां जा रहा ह इस point को नाम दे देते हैं A for example यह point आपका कर थेक्या अब इस A point को हम C point से मिला देंगे लेकिन यह आपका जो ट्राइंगल है यह त्राइंगल सही नहीं है यह जल्य है ठीक है यह आप इसको dotted line से मिला दीजे हो गया आपका फिर आपकी यह जो मेल लाइन थी 13 cm दादी इसको तो आप परपेंडिकुलर बाइसेक्ट करें परपेंडिकुलर बाइसेक्ट का मतलब इसको ठीक आधा-धा बाइसेक्ट करें अब किसी भी लाइन को आधा-धा कैसे बाइसेक्ट करते हैं यहां किसी भी लाइन को कैसे बाइसेक्ट करते हैं तो जैसे आपके कोई यह लाइन ह इसको एंको बाइककिन करना है परपेंडिकुलर थो हम इसके डोनों पॉइंट पर आधे से जादा इस दागी आधे से जादा अन्दाज से हम ले लिते हैं। मैará नीजेक लइन का मैं को आधेसे जाधा हो गया। हमने इहां इधर भी आर्क लगाया। इसके बाद हम इस पॉइंट पर लेकर आएंगे और इम यहां भी आर्क लगाएंगे और यहां भी आर्क लगाएंगे यह जो लाइन जा रही है वो जो भी पर्टिकुलर लाइन उसको आधा आधा डिवाइट कर रही है आप इसको नाप दी सकते हैं अगर यह 6 cm होगी तो 3 cm यह पोर्हें और 3 cm इस तरह से वाईसक्ट किया जाता है तो कैसे बाइसक करते हैं कि जो भी लाइन होती है उसका आधे से जाधा लेते हैं अब अपनी फिगर पर आ रहे हैं कि हमको माली जह ऑर बी जो लाइन जाड़ी है इसको बाइसक्ट करना है तो हमने कुछ कमपस से ल लगाया और आपने यह आर्क लगाया दो यह पॉइंट पर यह आर्क कट गए अब हम इन आर्क को मिला देंगे यह हमने इसको मिला दिया तो आपका जिस पॉइंट पर यह कटे इस पॉइंट पर कट रहा है इस लाइम के उपर इस पॉइंट को माली ज़िए हमने दे दिया ड तो इस दी पॉइंट से आप सी को मिला दीजे तो अब ये बी सी डी ये रिक्वाइट ट्राइंगल है जिसमें बी डी और सी डी को आप नाप करके जोड़ेंगे तो वो थर्टीन सेंटेमीटर होगा